आपका स्वागत है आज हम देखेंगे split body tool क्या है किसी भी body या 3D model को दो पार्ट में किस तरह split करते हैं फिलाल यह पूरा एक ही पार्ट है हम इसे दो पार्ट में split करेंगे इससे पहले हमें एक partition देना होगा तो हम एक plane select करते हैं front plane sketch normal एक partition बनाईए एक ok इसे extrude कीजिए बहुत ही minimum 1 mm पे select कीजिए ok यह देखें यह हमारा partition ready हो गया अब हम split body tool select करते हैं insert में जाईए feature में जाईए यहां आपको नीचे मिलेगा intersect के नीचे split body tool है split body tool select करने के बाद trim tool में आप partition select कीजिए यहां cut part है cut part पे click कीजिए अब यह part पूछ रहा है यह एक part है यह दूसरा part है तो दोनों part click कीजिए ok अब देखें यहां body creative part 1 part 2 part 2 में partition और other side भी आ गया है तो इसके लिए हम क्या करते हैं एक partition को edit में जाइए unmerged result कीजिए ok तो अब यहां देखेंगे आप 3 body हो गई एक outside body एक इस तरफ की body और एक partition तो यह था हमारा split body tool split body tool की मदद से आप किसी भी part को 2 या 3 part में distribute कर सकते हैं यह बहुत useful tool है उमीद करते हैं यह video आपको पसंद आया होगा भी का कि लिए झाल ँझाल कि बात्त कि यह आपकता एक बात कि यह कि बात